Hello viewers, आज जो हम सम्स करने जा रहे हैं तो इस तरह का सम्स बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं। ये SSC exam, RRB exam, bank PO, बहुत सारे एग्जाम में इस टाइप के सम्स पूछे गए हैं। तो सम्स क्या है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन है, how many number are there from 35 to 289 including both this number which are divisible by 5 और 17। तो 35 से लेकर 289 तक कितना नंबर 5 और 17 से डिवाइड होगा, इंक्लूडिंग 35 एंड 289। तो चलिए सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन देखिए, 35 से 289 पहले हम पहले हम लिखते हैं number divisible by number divisible by 5। 5 से कौन कौन सा नंबर डिवाइड होगा, तो 35 हमको लेना है इंक्लूडिंग बोथ दिस नंबर, तो 35 होगा, फिर 40 है, फिर 45 है, इस तरह ये चलता रहेगा। तो कहाँ तक जाएगा ये, 285 तक, 285 तक ये जाएगा, 285, ठीक है। तो नंबर आर, तो नंबर क्या होगा, तो नंबर, तो देखिए 285 ये फॉर्मूला है, लास्ट टर्म, लास्ट टर्म क्या है मेरा 285, तो 285 ये last term minus first term, first term क्या है 35, ठीक है, इसको लास्ट टर्म बोलते हैं, लास्ट का नंबर, और ये फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है 35 बाई कॉमन डिफरेंस, या जो नंबर से हम डिवाइड कर रहे हैं, तो ये 5 से डिवाइड कर रहे हैं तो बाई 5 लिखेंगे, प्लस 1, ये है फॉर्मूला, ठीक है। अगर, अगर कित, कितना नंबर वो ये सीरीज़ ऑफ नंबर के बीच हमको निकालना है तो फॉर्मूला है क्या, last term minus first term by common difference. Common difference मतलब 40 से देखिए 35 माइनस करेंगे 5 आएगा, 45 से 40 माइनस करेंगे तो 5 आएगा, इसको बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। यो आप ये भी, यहाँ ये भी समझ सकते हैं, हम 5 से डिवाइड कर रहे हैं, ये सभी नंबर 5 से डिवाइड है तो हम बाई 5 भी लिख सकते हैं, ये 5 कॉमन डिफरेंस होगा प्लस 1, ठीक है। तो 285 से अगर हम 35 माइनस करें तो कितना आएगा 250, 250 से 5 हम डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 50, 250 आया पहले, फिर हम यहाँ से हम अगर 5 डिवाइड करें तो ये फाइव फाइव जो twenty five five zero zero और ये प्लस वन यहाँ पे था, ये बैठा दिए। तो फिफ्टी प्लस वन कितना हो गया, फिफ्टी वन। तो ये फिफ्टी वन नंबर है जो फाइव से डिवाइड होगा। उसी तरह the number divisible by number divisible by by seventeen, तो सेवनटीन से क्या कौन कौन सा नंबर डिवाइड होगा, तो थर्टी फाइव से स्टार्ट करते हैं हम। थर्टी फाइव तो सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, थर्टी फोर फिर सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, तो फिफ्टी वन डिवाइड होगा क्योंकि फिफ्टी वन थर्टी फाइव और टू एट्टी नाइन के बीच में है। सेवनटीन टू या थर्टी फोर, थर्टी फोर इसके इनके बीच में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फिफ्टी वन है, सेवनटीन से फिफ्टी वन, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, इस तरह ये चलता रहेगा up to two eighty five, two eighty nine, क्योंकि टू एट्टी नाइन भी सेवनटीन से डिवाइड होगा। तो number are number is equal to, तो नंबर क्या होगा, तो पहले लिखेंगे लास्ट टर्म, लास्ट टर्म मेरा कितना था टू एट्टी नाइन, और उसके बाद फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यहाँ पे कितना है फिफ्टी वन, ठीक है। किससे डिवाइड करें, सेवनटीन से डिवाइड करें तो बाई सेवनटीन प्लस वन, ये है मेरा formula. Last term minus first term, जो नंबर से डिवाइड करेंगे वो नंबर या कॉमन डिफरेंस प्लस वन, तो इज इक्वल टू कितना होगा, तो nine minus one equal to eight और eight minus five equal to three और ये टू आ गया, बाई सेवनटीन था लिख दिए प्लस वन। तो सेवनटीन से टू थर्टी एट डिवाइड होगा तो सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सेवनटीन यहाँ पे सेवन, सेवनटीन ये जाएगा फोर्टीन से, ठीक है, ये फोर्टीन से जाएगा, सेवनटीन फोर्टीन जा टू थर्टी एट। आप चाहे तो इसको डिवाइड करके देख सकते हैं। फोर्टीन प्लस वन कितना हो जाएगा इज इक्वल टू फिफ्टीन। ये फिफ्टीन नंबर जो सेवनटीन से डिवाइड होगा, ये ये फिफ्टी नंबर है थर्टी फाइव और टू एट्टी नाइन के बीच, ये फिफ्टी नंबर है जो सेवनटीन से डिवाइड होगा। और एक निकालना है क्या कि सेवनटीन फाइव जो होगा एट्टी फाइव, एट्टी फाइव नंबर इनके बीच थर्टी फाइव से टू एट्टी नाइन के बीच कौन सा नंबर जो एट्टी फाइव से डिवाइड होगा। तो पहले हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, सेवनटीन इंटू फाइव कर देते हैं, सेवनटीन इंटू फाइव तो कौन सा नंबर आ रहा है एट्टी फाइव। तो नंबर एट्टी फाइव, ये एट्टी फाइव नंबर तो 85 से कौन कौन सा नंबर 35 और 289 के बीच डिवाइड होगा, ये भी निकालना है। तो वो कौन सा नंबर है, तो नंबर आर, एक तो है 85, 85 डिवाइड होगा, 85 टू जा 170 होगा, 170, 85 थ्री जा थ्री फाइव जा 15, थ्री ट्वेंटी फोर वन ट्वेंटी फाइव, टू फिफ्टी फाइव, यानी देखिए तीन ही नंबर आ रहा है। और अगर हम 4 करेंगे तो ये ज़्यादा हो जाएगा तो वो नहीं लेंगे। तो 85, 170 और 255 तीन नंबर है। तो, तो नंबर आर तीन है, 85, 170, 255, तो ये तीन नंबर हुआ, is equal to three number, this three number है। तो कितना नंबर 35 और 289 तक 5 और 17 से डिवाइड होगा, तो 5 से डिवाइड हो, हुआ 51 नंबर, 17 से डिवाइड हुआ 50 नंबर, और एट और फ-, 17 और 5 से मल्टीप्लाई किए 85 नंबर, क्योंकि 85 का मल्टीपल्स भी 17 और 5 से डिवाइड होगा, इसलिए हम इसको मल्टीप्लाई कर दिए। तो 85 से डिवाइड होना नंबर 3 है, तो टोटल नंबर कितना हुआ, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टोटल नंबर, टोटल नंबर पहले आया था मैं 51, जो फाइव, जो 5 से डिवाइड हो रहा है 51 नंबर, उसके बाद मेरा 17 से डिवाइड हो रहा है कितना नंबर, 15 नंबर, उसके बाद मेरा 85 से डिवाइड हो रहा है 3 नंबर। तो टोटल नंबर कितना हुआ, is equal to five plus three eight plus one nine और वन और सिक्स, सिक्सटी नाइन नंबर नहीं, हाँ, सिक्सटी नाइन नंबर टोटल नंबर हुआ 69 नंबर जो 5 और 17 से डिवाइड होगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ में आया, आया होगा। ठीक है, अगर आपको मेरा वीडियो आ-, पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद देखने के लिए।